हेलो, नमस्कार मित्रों, Nav Bharti शिक्षा परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज से मैं कक्षा 12 के गणित का प्रथम चैप्टर composite Function, संयुक्त फलन लेकर आपके सामने प्रस्तुत हूं। आज संयुक्त फलन का प्रथम पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मैं ठीक से समझा पाऊंगा। इससे पहले कि हम कक्षा 12th का जो composite Function है इसको प्रारंभ करें, आइए हम थोड़ा सा पहले कक्षा 11 में जो आपने फलन और संबंध पढ़ लिए थे उनका हल्का सा हल्का सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं। आपने पढ़ा था पहले क्लासेस के अंदर संबंध व फलन। फलन क्या होते हैं? फलन दो आपके ये सेट दिए हुए हैं, अरिक्त समुच्चय। मान लीजिए एक समुच्चय दिया है आपको ए, इसमें ए बी सी ऐसे तीन एलिमेंट है, और एक समुच्चय दिया है आपको बी जिसमें ई एफ जी करके तीन एलिमेंट, नॉन एम्प्टी है, अरिक्त समुच्चय। और Function एफ एक इस प्रकार का होगा, यदि ए का संबंध एफ से हो और सी का संबंध जी से हो, ऐसे पहले वाले समुच्चय में से दूसरे वाले समुच्चय के अंदर कोई ना कोई संबंध हो, तो हम उस प्रकार के या कोई फार्मूला इस प्रकार का लगता हो कि वो उनमें वो संबंध बताता हो, तो हम कह सकते हैं कि ये फलन जो एफ है वो ए से बी के अंदर है। ठीक है, यहाँ पर ए के स्थान पे मान लीजिए होता दो चार छह इस प्रकार से होते हैं। यहाँ होता मान लीजिए चार छह आठ, और एक संबंध होता है एफ इस प्रकार का कि x equals to x plus two. ठीक है, अब x दो लेते, दो का संबंध किससे होता? दो से दो संख्या बढ़ी चार, चार लेते चार का संबंध किससे? चार से दो संख्या बढ़ी छह, और छह का संबंध किससे होता? आठ से। इस प्रकार से संबंध होता है। तो ये फलन कहलाते हैं। यहाँ पर हमें दो चीजें, तीन चीजें और टर्म्स सीखने चाहिए, देखने चाहिए। एक है डोमेन, कोडोमेन और रेंज। डोमेन को हिंदी में बोलते हैं प्रांत, सह प्रांत, और रेंज को बोलते हैं परिसर। पहले वाले उदाहरण के अंदर देखते हैं प्रांत क्या है। प्रांत डोमेन, डोमेन है ए, डोमेन आपका ए है, वो क्या है? दो चार छह। सह प्रांत को डोमेन, सह प्रांत वो है आपका बी, चार छः आठ। मान लीजिए इस समुच्चय में एक और सदस्य होता दस, तो यहाँ इसको डोमेन में वो दस भी आ जाता, मतलब बी समुच्चय पूरा पूरा कोडोमेन। रेंज क्या है? रेंज है ए, जो प्रांत में सदस्य हैं उनका किसके साथ संबंध है बी में, तो बी में जिनसे संबंध है केवल वही आएँगे रेंज में, चार छह आठ, यहाँ दस नहीं आएगा, ठीक है, इसमें दस नहीं आएगा, तो रेंज ही कहलाएगी, ठीक है। आप Types ऑफ Function हमने पढ़े थे, इसमें वन वन Function, एक एक ही, एक एक ही Function, एक का एक के साथ। मान लीजिए दो समुच्चय हैं ए और बी, इसमें ए बी दो सदस्य हैं, इसमें ई एफ जी सदस्य हैं। एक का, ए का इसके साथ है, बी का इसके साथ है, बस एक का एक के साथ संबंध हो तो एक एक ही संबंध कहलाता है, एक का एक के साथ। फिर हमने देखा था मैनी वन, मैनी वन में यही वाला हम उदाहरण लें, ए बी इसमें है और एक Function, जैसे यहाँ Function था ये एफ, एक Function है आपका, एक सदस्य, एक और समुच्चय है बी, इसमें तीन सदस्य हैं ई एफ जी, और एक Function एफ इस प्रकार से है, ए का संबंध ई के साथ है, बी का संबंध एफ के साथ है, लेकिन बी का संबंध जी के साथ भी है और ए का संबंध एफ के साथ भी है। तो मैनी वन एफ के साथ में दो दो ए और बी के संबंध है, तो मैनी का एक के साथ में संबंध है, ए का एफ के साथ में भी संबंध है और एक बी का भी एफ के साथ में संबंध है। तो मैनी का जो समुच्चय आपका जो एफ है, आगे और होंगे ए ई ओ बी होगा, मैनी दो का संबंध एक के साथ है एफ के साथ, तो मैनी वन, मैनी का वन के साथ संबंध, मैनी वन, ये कहलाता है आपका मैनी वन। तीसरा on to, on to function मतलब इसको हिंदी में बोलते हैं आच्छादिक, आच्छादिक Function, आच्छादिक फलन। दो समुच्चय हैं ए और बी, ए में सदस्य है मान लीजिए ए बी सी, बी में सदस्य ई एफ जी, आच्छादिक सभी का said to be an onto function or a surjection if every element of B is the F image of same element of A. For example, every element of B should have at least one pre-image in domain. मतलब B के B जो है समुच्चय, इस पे सभी पर तीर आना चाहिए, ई पे भी आना चाहिए, एफ पे भी आना चाहिए और जी पे भी आना चाहिए। बी टोटल टोटल आच्छादित रहेगा, टोटल का संबंध का कोई ना कोई प्री इमेज होनी चाहिए, डोमेन में कोई ना कोई होना चाहिए, किसी का किसी का संबंधी होना चाहिए बी। ये कहलाता है ऑन टू फंक्शन या आच्छादित function. Onto function, onto function के अंदर क्या है, इनटू फंक्शन में ये जो ऑन टू नहीं है वो इनटू है, मतलब सभी का बी में ऐसा कोई ना कोई जरूर होगा जिसका कोई भी संबंध नहीं होगा। ए बी सी, मान लीजिए ई एफ जी एच, चार सदस्य हैं, ए का ई के साथ है, ए का एफ के साथ है, सी का जी के साथ है, लेकिन एच का किसी के साथ भी संबंध नहीं, एच का कोई भी प्री इमेज नहीं है। तो एच की जब कोई भी प्री इमेज नहीं है तो हम कह सकते हैं कि एच आपका, एच की कोई प्री इमेज नहीं है तो हम कह सकते हैं कि ये इनटू फंक्शन है। वन वन और ऑन टू फंक्शन, जो एक एक ही भी हो और आच्छादक भी हो, ऐसा फंक्शन, ऐसा फंक्शन जो वन वन भी हो और ऑन टू भी हो, वो फंक्शन कहलाता है आपका ये one one onto function. दो समुच्चय हैं, ए समुच्चय और बी समुच्चय। ए समुच्चय में इसमें वन वन का वन टू वन, एक का एक के साथ ही संबंध होगा। यहां डी भी हो सकता है, किसी के नहीं, लेकिन यहां बी के सारे के सारे सदस्य की कोई ना कोई प्री इमेज है, ठीक है, और एक का एक के साथ संबंध है, एक का एक से संबंध इसलिए एक एक ही है ये, और बी में कोई भी बचा नहीं है, बी में कोई भी बचा नहीं है, इसलिए ये आच्छादक भी है, अर्थात ऑन टू फंक्शन भी है। कंपोजिशन ऑफ फंक्शंस जो हमें कक्षा बारहवीं में समझना था, अब उसको हम समझने का प्रयास करते हैं। ये क्या है, तीन नॉन एम्प्टी समुच्चय हैं, ए बी और सी, ए बी और सी, ए बी तीन सेट है। ए का बी के साथ संबंध है एफ, बी का सी के साथ संबंध है जी। तो ए का यदि सी के साथ संबंध हो एफ ओ जी, और सी का यदि ए के साथ संबंध हो तो वो कहलाएगा जी ओ एफ। ये है आपका composition of function, composite function.
ठीक है, यह ध्यान देने वाली बात है कि जो एफ ओ जी आएगा वो एलिमेंट होगा सी का। जो एफ ओ जी होगा आपका, एफ ओ जी जब आप इसको लेंगे, एफ ओ जी जो होगा वो होगा आपका एलिमेंट ऑफ सी, ठीक है, और जी ओ एफ होगा वो होगा आपका एलिमेंट ऑफ ए। ये इस प्रकार से है। अब हम लेते हैं हमारा कंपोजिशन ऑफ, अब हम लेते हैं जो हमें सीखना है कक्षा बारह में, composition of function. Composition of function, मान लीजिए तीन सेट दिए हुए हैं आपको इस प्रकार से, ये आपके तीन सेट हैं। एक तो ये है ए से ए सेट, बी सेट और सी सेट। ए से बी के अंदर जो फंक्शन है वो है एफ, और बी से सी में जो फंक्शन है वो है जी। जो आपका एफ है वो तो है ए टू बी, और जो आपका जी है वो है आपका बी टू सी। देखिए दोनों सेम होने चाहिए, तो ये क्या होगा आपका जी ओ एफ जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए टू सी। ठीक है, इसको लिखते कैसे हैं, जी बड़ा ब्रैकेट एफ छोटा ब्रैकेट एक्स और इस प्रकार से, और ये जो बी आएगा वो एलिमेंट किसका होगा, सी का, क्योंकि ये सी में जा रहा है, ए से सी में जा रहा है, ए ए ए के सदस्य लेने फिर सी में जाएंगे, ठीक है। हम एक एग्जांपल लेते हैं उसको प्रयास करते हैं। ये एक एग्जांपल लिया हमने और इसमें हमें जी ओ एफ ज्ञात करना है। देखिए आपका एफ फंक्शन है ए टू बी और आपका जी फंक्शन है बी टू सी, तो जो आपका जी ओ एफ होगा वो होगा ए टू सी। जी ओ एफ कैसे निकालेंगे हम? जी ओ एफ निकालने के लिए बताया था अभी, जी बड़ा ब्रैकेट फिर एफ छोटा ब्रैकेट एक्स, ठीक है, जी। अब जी ओ एफ निकालना है तो हम वन बाय वन करके निकालते हैं।
जी में जी क्या है, ए टू सी है, ए से सी, तो हमें लेना पड़ेगा पहले तो जी ओ एफ वन, ए में वन भी है, देखो ये रहे, ए में वन टू थ्री तीन है। फिर हमें लेना पड़ेगा जी ओ एफ टू निकालना पड़ेगा, फिर हमें निकालना पड़ेगा जी ओ एफ थ्री, ठीक है। तो करते हैं, तो ये जी ओ एफ वन निकाल रहे हैं, G bracket one F X की जगह वन, तो एफ वन का मान दे रखा है यहाँ पे, एफ वन का मान ये रहा चार, तो ये हो गया जी चार, और जी चार का मान भी दे रखा है यहाँ पर आठ, तो ये हो गया आपका आठ। और हमें जी ओ एफ टू निकालना है, जी एफ वन की जगह टू आ जाएगा। एफ टू का मान कितना दे रखा है, एफ टू का मान भी चार ही दे रखा है, तो जी चार हो जाएगा और इसका मान आठ है ही। अब लेना है आपको जी एफ और एक्स की जगह हो जाएगा तीन, और एफ तीन का मान दे रखा है आपको ये रहा पांच, तो ये जी पांच हो जाएगा और जी पांच का मान दे रखा है आपको नौ। तो ये आपके मान आ गए। तो ये जो आपका जो फंक्शन हुआ, जो नया composite Function है जी ओ एफ, वो क्या होगा, एक का क्रमिक युग्म बना आठ के साथ, दो का भी आठ के साथ और तीन का नौ के साथ। ये आपका उत्तर होगा। चलिए आगे हम और एग्जाम्पल्स लेते हैं। धन्यवाद। पहला एग्जाम्पल हमने समझ लिया है और हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है यहाँ पर, यहाँ आपको दिया है f x equals to sine x और जी एक्स इक्वल्स टू दिया है एक्स स्क्वायर। आपको निकालना है एफ ओ जी और जी ओ एफ। तो पहले निकालते हैं हम F O G. F O G निकालने के लिए पहले आपको एफ लिखना है, बड़ा ब्रैकेट लगाना है, जी लिखना है, छोटा ब्रैकेट लगाना है, एक्स, एफ ओ जी। अब एफ जी एक्स का मान कितना दे रखा है, एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब यहां देखो एक्स की जगह एक्स स्क्वायर है, तो एफ एक्स में क्या है, साइन एक्स, तो साइन एक्स, एक्स की जगह एक्स स्क्वायर है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा साइन एक्स की जगह एक्स स्क्वायर है, साइन एक्स स्क्वायर, तो ये तो हो गया आपका एफ ओ सी, ये आपका आ गया एक उत्तर। दूसरा निकालना है आपको जी ओ एफ, तो जी ओ एफ यहां निकालते हैं, जी ओ एफ, पहले जी लिखना, बड़ा ब्रैकेट, फिर स्मॉल एफ, छोटा ब्रैकेट ऐसे।
जी एफ एक्स का मान कितना है, साइन एक्स, ब्रैकेट में आ जाएगा साइन एक्स, एक्स की जगह पर यहां पर साइन एक्स आ गया, ठीक है, तो एक्स होता तो एक्स स्क्वायर होता, साइन एक्स है तो साइन एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, साइन एक्स का स्क्वायर, तो आपका क्या हो जाएगा जी ओ एफ, जी एफ हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स, ये साइन स्क्वायर एक्स है, ये साइन एक्स स्क्वायर है, दोनों बराबर हैं क्या? दोनों बराबर नहीं है, पूछा नहीं है, लेकिन फिर भी चाहे तो आप लिख सकते हैं कि जो जी ओ एफ है, जी ओ एफ है जो एफ ओ जी के बराबर नहीं है। इन्हें आप ब्रैकेट में रखेंगे थोड़ा सा आ, सुंदर लगेगा, नहीं रखेंगे तो भी आपका आंसर आपका गलत है नहीं हैं। Properties of composite function, ये जो composite Function देखे थे इसकी प्रॉपर्टीज क्या है? प्रॉपर्टीज, क्रम विनिमयता का नियम लागू है क्या? Composition of functions is not necessarily commutative, जरूरी नहीं है कि क्रम विनिमय का नियम इसके अंदर लागू हो। इसको एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। हम इसके एफओजी और जीओएफ दोनों निकालते हैं और देखते हैं कि ये क्रम विनिमय का नियम लागू होता है कि नहीं होता इसके ऊपर। चलिए पहले निकालते हैं हम F F G, F O G, वही लिखना, एफ बड़ा ब्रैकेट लगाना है ना, फिर जी लिखना, छोटा ब्रैकेट लगाना, एक्स लिखना, ठीक है। हम देख लेते हैं दूसरा एग्जाम्पल कहाँ है जिसे हिसाब से हम कर लेंगे। चलिए, तो एफ जी एक्स कितना दे रखा है, X square, F X square, X square, ठीक है, और एक्स की जगह एक्स स्क्वायर हो गया तो एफ एक्स में टू एक्स है तो टू एक्स की जगह एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये हो गया आपका एफ ओ सी। अब हम निकालते हैं जी ओ एफ, जी ओ एफ वही पहले जी लिखना, बड़ा ब्रैकेट लगाना, एफ छोटा ब्रैकेट एक्स, ठीक है। एफ एक्स का मान कितना दे रखा है, एफ एक्स का मान दे रखा है टू एक्स, तो यहाँ लिख देंगे टू एक्स। अब जी टू एक्स का मान कितना दे रखा है, मतलब एक्स की जगह टू एक्स हो गया, यहाँ पे एक्स की जगह टू एक्स हो गया तो टू एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, टू एक्स का होल स्क्वायर। तो जी ओ एफ कितना है आपका, दो दूनी चार एक्स स्क्वायर। अभी जी ओ एफ और एफ ओ जी बराबर है क्या, यहाँ तो टू एक्स स्क्वायर आया था, यहाँ चार एक्स स्क्वायर है, तो हम कह सकते हैं कि ये एफ ओ जी बराबर नहीं है जी ओ एफ के, ठीक है। कहीं कहीं बराबर होता है, नीचे देख कर नोट डाल के, F O G G F may be equal in some special condition, किसी किसी कंडीशन में बराबर भी होते हैं। देखो करते हैं हम, यहाँ निकालते हैं एफ ओ जी, एक्स, ठीक है, एफ जी एक्स का मान कितना है, एक्स क्यूब, एक्स क्यूब, और एफ एक्स, एक्स की जगह एक्स क्यूब हो गया तो ये हो गया एक्स क्यूब का भी होल स्क्वायर, तो तीन दूनी छह हो जाएँगे, तो एक्स की घात छह। तो ये तो हो गया आपका एफ ओ जी। और हम निकालते हैं जी ओ एफ, देखते हैं जी ओ एफ कितना आता है। जी ओ एफ, जी बाहर ब्रैकेट बंद, एफ एक्स, ठीक है, जी एफ, एफ एक्स का मान कितना दे रखा है, एक्स स्क्वायर दे रखा है। एक्स की जगह एक्स स्क्वायर हो गया तो यहाँ पर एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर लिखना है हमें, एक्स स्क्वायर और ऊपर क्यूब, क्यूब है कि जी एक्स की वैल्यू ही एक्स क्यूब है, तो इसको खोलेंगे तो एक्स की घात हो गई छह, तो ये तो आ गया आपका G O F. F O G G F बराबर है क्या? यस बराबर है, तो F O G sometimes G O F के बराबर होते हैं। तो ये क्यूमुलेट कम्यूटेटिव मतलब क्रम विनिमयता का नियम इसके गुण में आता है कि नहीं आता, तो हम कह सकते हैं कंपोजिट जो फंक्शन होते हैं उनमें क्रम विनिमयता का नियम लागू नहीं होता, लेकिन किसी किसी स्पेशल केस में क्रम विनिमयता का नियम लागू होता भी है। composite functions की दूसरी प्रॉपर्टीज के ऊपर विचार करेंगे, वो है साहचर्यता का नियम। Composition of functions is associative. यहाँ हम थोड़ा समझ लेते हैं साहचर्य का नियम होता है क्या वास्तव में। साहचर्य का नियम यूँ तो हम लोग बचपन से ही छोटी क्लासेस से ही पढ़ते आ रहे हैं इसे, ये associative law, law of associative. तीन संख्याएँ हैं, दो में तीन जोड़ दीजिए और फिर इसके अंदर चार और जोड़ दीजिए, ये हमेशा बराबर होता है। पहले तीन और चार को जोड़ लीजिए और फिर उसमें दो को जोड़ लीजिए, तो प्लस के लिए साहचर्यता का नियम लागू होता है, गुणा के लिए भी साहचर्यता का नियम लागू होता है, किसी के लिए साहचर्यता का नियम लागू होता है, किसी किसी संक्रिया के लिए साहचर्यता का नियम लागू नहीं होता। यहां हम कंपोजिशन ऑफ फंक्शंस के लिए देखते हैं साहचर्यता का नियम लागू होता है कि नहीं होता। यहां एक डायग्राम बना हुआ है, इसमें दिया है कि ये एक समुच्चय ए है, ये समुच्चय बी, समुच्चय सी, समुच्चय डी, चार समुच्चय हैं। एक फंक्शन है समुच्चय ए से बी में और वो फंक्शन है एफ। एक फंक्शन है बी से सी में, वो फंक्शन है जी। एक है सी से डी में, वो फंक्शन है एच। तो फंक्शन एफ तो कितना दे रखा है इसमें आपको, फंक्शन ए दे रखा है ए टू बी और Function जी दे रखा है आपको बी टू सी और Function एच दे रखा है आपको बिंदी हो गया सी टू डी ठीक है? अब हम यदि यहाँ पे गौर करें जी ओ एच ये वाला function G O H G O H को देखते हैं। तो जी ओ एच जी ओ एच ये वाला function this this function G O H इसमें एच ये इस तरह से है। Function जी है बी टू सी और Function एच है सी टू डी ये कॉमन है तो आपका जी ओ एच क्या होगा? जी ओ एच Function होगा बी टू डी ये बी से डी में जाएगा। अब आते हैं हम Function एफ ओ जी की बात करते हैं। Function एफ ओ जी की बात करते हैं। ये वाला Function ठीक है ना? ये ए टू सी है। तो ये Function होगा। जो Function आपका एफ था, वो था ए टू बी और Function जी था जो आपका था बी टू सी तो आपका एफ ओ सी क्या हो जाएगा? Function A to C right अब यहाँ हम तीसरा Function, चौथा Function भी इसमें है, चार, तीन Function है चार सेट हैं, चार सेट हैं और तीन Function है। तीनों Function के बीच में साहचर्य देखते हैं हम। तो साहचर्य देखते हैं हम, पहले हम देखते हैं F O G O H diagram में पहले समझ लेते हैं हम। F O G O H तो F O G O H F O G ये रहा और एच ये रहा। एफ ओ जी ओ एच क्या हो जाएगा? ये वाली हो जाएगी ए टू डी डायग्राम में देखें हम एफ ओ और जी ओ एच एफ ये है और जी ओ एच ये है। एफ और जी ओ एच को मिलाएँगे तो F O G O H तो ये वाली लाइन चाहिए थोड़ा इसको हम यहाँ भी देख लेते हैं। तो निकालना है, चूंकि F O G A to C है, ये हमने निकाली ऊपर, और एच एच है आपकी सी टू डी ये दोनों सेम है तो एफ ओ जी और ओ एच क्या हो जाएगी आपकी ए टू डी अब इसी प्रकार से हम आ, ये निकालते हैं एफ ओ और जी ओ एच ये निकालने के लिए देखिए एफ तो क्या है, एफ तो है ए टू बी, और जी ओ एच क्या है, जी ओ एच हमने ऊपर निकाली थी बी टू डी, दोनों सेम है। एफ ओ और जी ओ एच क्या हो जाएगी, ए टू डी, ये बी टू डी। तो ये हमेशा इसमें साहचर्यता का नियम लागू होता है और ये इस प्रकार से एफ ओ जी ओ एच और एफ ओ जी ओ एच ये दोनों आपस में बराबर होती है। इसके लिए हम एग्जाम्पल भी लेते हैं और एग्जाम्पल लेके इसको हम समझने का और अच्छे से प्रयास करते हैं। आपको तीन फंक्शन दिए हैं। एक फंक्शन तो है आपका ये रहा एफ एक्स, एक फंक्शन है आपका जी एक्स, ये जेड टू क्यू में क्यू में है, ये आपका एन टू जेड जीरो में है, इंटीजर जीरो के साथ और इंटीजर जीरो के बिना। एच से, और एक फंक्शन है एच क्यू टू आर में है, H x equals to E x. और हमें निकालना है, हमें निकालना है दो चीजें। हमें प्रथम तो निकालना है ये एफ ओ जी ओ एच, ये निकाल, जो हमने समझा निकालते हैं। तो पहले तो हमें निकालेंगे एफ ओ जी, एफ बड़ा ब्रैकेट जी छोटा ब्रैकेट एक्स, ठीक है, और ओ एच हम लिख लेते हैं, ठीक है। पहले इसके निकालते हैं, ये आएगा आपका एफ जी एक्स क्या है, जी एक्स है वन अपॉन एक्स, ठीक है, x की जगह हो गया वन अपॉन एक्स, एक्स की जगह हो गया वन अपॉन एक्स, ठीक है। तो वन अपॉन एक्स का है एक्स एफ एक्स, ये रहा टू एक्स, तो दो गुणा दो बटे एक्स ओ एच। अब ओ एच मतलब एक्स लेना है, तो एच कहाँ है, e raise to power x. हमने एक एग्जाम्पल लिया है, एग्जाम्पल लेने के बाद में हम इसको एसोसिएटिव साहचर्यता इसमें लागू है कि नहीं, ये हम देखने का प्रयास करते हैं। तो देखिए इसमें सबसे पहला तो काम देखना है हमें कि ये फंक्शन कैसे है। देखो एन, एन यहाँ पर क्या है, एन यहाँ है, ये एन है, यूँ बोले हम एफ वाला फंक्शन, ये एफ फंक्शन है, ये जेड जीरो जेड ओ, और ये आपका जी फंक्शन है, जी जेड टू क्यू है, और आपका एच फंक्शन है क्यू टू आर है। यहाँ पे इसको ध्यान, ठीक है। अब ये आपका इस तरह से हुआ, तो ये आपको निकालना है F O G O H O, मतलब आपको ये एफ है, जी है और एच है, चार तीन फंक्शन है, एफ है, ये जी है और ये एच फंक्शन है, ठीक है। तो आपको A to D, A to D निकालना था ना, तो एन टू आर होना चाहिए। तो हम यूँ कह सकते हैं कि जो F O G O H है वो भी क्या होगा, एन टू आर आएगा, और आपका जो O F O G O H होगा वो भी एन टू आर ही आएगा। तो कह सकते हैं हम कि दोनों तो बातें सही आ गई, ठीक है। अब आते हैं हम इसको हल करते हैं, देखते हैं हमें क्या बराबर लाना है कि ये वास्तव में बराबर है क्या। तो पहले तो हम लेते हैं एफ ओ जी ओ एच, तो इसका फलन लेते हैं एक्स, ठीक है। तो एफ ओ जी ब्रैकेट में जाएगा और ओ एच, तो एच की जगह क्या आ जाएगा, एच, ये जो एच फंक्शन था एच एक्स, ठीक है, तो एच एक्स कितना है, F O G H X, ये यहाँ पे दे रखा है, ये रहा H x e raise to power x, e raise to power x. ठीक है, अब एफ ओ जी को कैसे खोलना था हमें, एफ बड़ा ब्रैकेट जी छोटा ब्रैकेट एक्स, एक्स की जगह क्या है यहाँ पर e raise to power x. तो जी एक्स का मान क्या था, जी एक्स का मान वन अपॉन एक्स क्वेश्चन में, तो एक्स की जगह तो यहाँ पर है e raise to power x, तो ये एफ हो जाएगा f one upon e raise to power x, क्योंकि जी एक्स का मान वन अपॉन एक्स दे रखा है, है ना। अब एक्स की जगह one upon, one upon e raise to power x है, और यहाँ पर एफ एक्स का मान कितना दे रखा है आपको, एफ एक्स का मान दे रखा है टू एक्स क्वेश्चन के अंदर। एफ एक्स की जगह कितना one upon e raise to power x, तो ये आपका हो जाएगा two upon e raise to power x. तो ये आ गया आपका F O जी ओ एच। और हम दूसरा निकालते हैं, F of जी ओ एच, वही बड़ा ब्रैकेट और यहाँ एक्स। ठीक है, तो एफ ऑफ अब जी ओ एच निकालना है पहले, तो क्या करना है, जी बड़ा bracket small bracket H X, X की जगह पर एक्स ही है, ठीक है, तो एच एक्स, ठीक है, एफ ओ अब जी यहाँ ब्रैकेट रखेंगे, एच एक्स का मान कितना, एच एक्स का मान e raise to power x, ठीक है, F G e raise to power x का मान कितना, जी e raise to power x का मान है, जी एक्स का मान है वन अपॉन एक्स, तो यहाँ हो जाएगा one upon x, one upon e raise to power x, F one upon e raise to power x. और एफ एक्स का मान कितना है हम जानते हैं टू एक्स, तो यहाँ हो जाएगा two upon e raise to power x. तो इस प्रकार से आपका ये आ गया एफ ओ जी ओ एच। देखो यहाँ two, two upon e raise to power x, यहाँ भी आया two upon e raise to power x, दोनों में कोई डिफरेंस है क्या, नहीं है। तो ये हम साहचर्यता का नियम लागू होता है, तो हम कह सकते हैं कि एसोसिएटिव है, ये हमने शो कर दिया है। ठीक है, ज्यादा अंतर नहीं। यहाँ पर आपको क्या करना है, एच के साथ एक्स लेना पहले, इसको अंदर रखना, फिर बाद में ये वाला फॉर्मूला लगाना, या ये फॉर्मूला पहले लगा देना तो भी वही निकल के आएगा, एफ इधर है ही। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको हम हल करते हैं।
धन्यवाद। हमारा ये composite Function का पहला पार्ट यहाँ पूरा होता है। आप लोगों को अब इसके जो प्रश्न हैं 1.1 के अंदर, ये सात प्रश्न हैं, इन्हें हल करने चाहिए। इन्हें हल करके इनका अभ्यास कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। कुछ प्रॉब्लम आती है तो मेरे कमेंट बॉक्स में जाके बताइए। धन्यवाद।